पर शब्दावली का इस्तमाल करना सिद्धू साफ को किना कि पाकिसान एजिन फिर बोलना को लगता भी ठीक लगता है देखो किसी को अपनी नाशनलिजम को प्रूव करने की जरूरत नहीं होती इस्पेशली है क्रिकेटर को जो ग्राउंड पे जाके अपनी हड़ियां तोड़ा के भी अपने देश के लिए मरता है तो नवजोद सिद्धू एक ऐसा शुरू से सिंस्पोर्स के साथ अटाच्ट होता है और ग्राउंड पे तो इनकी वार होती थी पर वार रूम जब तुम्हारा मैच खतम हो जाता था उसके बाद ड्रेसिंग रूम में जब यहां भी डालते थे तो यह उस लेवल पे है कि जब लडाई होती है तो उसको तुम इतने ग्रो कर जाते हो लाइफ में कि तुम बिना रीजन के लोगों को दिखाना कि हम गालिया निकाल के बड़े बन रही है यह बहुत छोटा पन होता है ये तुम्हारा अंदर का छोटा पन है जो तुम्हें दिखाता है कि तुम गालिया निकाल के शॉयाद बड़ा बनने की कोशिच करे तुम धिमाग से काम लो और अगर country को प्यार करते हो तो country के हित में नहीं है कि हम वॉर करें कंट्री के हित में यही है कि अगर talks के थू डायलोक के थू दोनों कंट्रीज, कितनी बार हर कंट्री का यही रहता है कि लडाइयां रहती हैं कंट्रीज में पर कहीं न कहीं talks के थू अगर peace process हो जाता है तो बहुत अच्छा होता है पर अफकोर्स तुम national level पे ये जो बाते हैं तो वो seniors पे छोड़ देते हैं हम उसमें ऐसी छोटे छोटे comments करने is not nice